नमस्कार आप देख रहे हैं एब इस इंडिया मैं आमित भोबिया तो दोस्तों यह है हमारा आम का पोधा इसको आज हम फाइनली लगाने जा रहे हैं जो 7-8 दिन पहले आपको एक वीडियो दिखाई दी होगी जिसके अंदर हमने खड़े खोदे थे खड़ों को ट्रीट किय था वो खड़े अब हमारी ट्रीट हो गए त्यार हो गए हैं अब इसके अंदर हम लगाते हैं पोधे तो जिन लोगों ने अब तक वह वीडियो नहीं देखी वो लोग यह वीडियो देख लीजिए जो पुरानी वाली वीडियो आई-कार्ड में आपको दिखाई दे रहे पूरी ववस्ता बताई थी तो अब हम इसको लगाने जा रहे हैं हमने इस पाइप का महत्तब भी बताया था कि यह पाइप जो है यह बाद में इंजेक्शन का काम करेगी पोधे को जो जो चीजे में प्रोइड करवानी है उसके लिए तो हमारा आप जो खड़ा है वो पू और इसी परियास में मैं अब लगा हुआ हूँ तो दोस्तो एक बात का ध्यानों रखें कि जब यह पोधा लगाएंगे जैसे हमारा पोधा काफी लंबा है भी मैं स्पोर्ट साथ में लेकर नहीं आया हूँ तो यह लगाने के बाद इसको स्पोर्ट भी आपको देना है अच्छे से बांद दीजिएगा ताकि पोधा जो है वो टेड़ा ना हो और जो मिट्टी है साइड में अच्छे से दबा कर मिट्टी डाल दीजिएगा और उसके बाद पानी बीच पे न रहे तो दोस्तों फाइनली हमारा जो प्लांट है वो लग चुका है अब बस इसके अंदर पानी डालना है पानी जाता रहेगा और उसको पूरा का पूरा प्लांट है इसको बढ़िया से त्यार करके रखेगा तो यह वीडियो कैसी रही कोमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और पुराने वाली जो वीडियो है जो आपके सामने भी दिखाई दे रही है य पूरा चो बालने रहे कोमेंट वीड़집 देगÒड़ जो पूरा